रामनगर से स्वक्त की बड़ी खबर रामनगर में हाथी ने एक यूवक को कुचल कर उतारा मौत के घाट रामनगर के ग्राम कंदला निवासी एक ग्रामीड को जंगल में हाथी ने कुचला घटना के बाद म्रतक के परिजनों में मचा हुआ है कौराम हाथी के आतंग को लेकर ग्रामीडों में दहशत आपको बता दें कि पाला सिंग उम्रिट 36 वर्ष गुरुवार के दोपैर ट्रेक्टर ट्रॉली में ज्राइविंग कर रहे अपने भाई को हर रोस की तरहा खाना देने के लिए जा रहा था इसी बीच पीर पत्ता के जंगल में अचाना के एक हाथी ने पाला सिंग पर हमला बोल दिया और उसे अपनी सून में फसा कर कई बार जमीन पर पटकने के साथ ही उसे कुचल दिया घटना की जानकारी मिलने के बाद परीजन वा ग्रामीर मौके पर पहुचे और लहुलुहान हालत में जमीन में पड़े पाला सिंग को उपचार के लिए ततकाल रामनगर की सरकारी अस्पता लाए जहां चिकित सकों ने उसे इम्रत खोशित कर दिया घटना के बाद से हाथी के आतंग को लेकर गाउं में देशत बनी हुई है वही जानकारी मिलने के बाद वन विभाग के अधिकारी वा कर्मचारी भी मौके पर पहुचे तता वन कर्मचारी द्वारा गर्ष्ट शुरू करने के साथ ही जंगल में ग्रामीरों से अकेले ना करने की अपील की गई है देखे रामनगर से संबाद अता राजी बग्रवाल की ग्राउंड रिपोर्ट